आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है, देखो लैक्टिफेरस वेसल्स जो होते हैं इंस्टीड ऑफ लैक्टिफेरस सेल्स किसमें पाए जाते हैं? यानी कि बेसिकली ये पूछ रखा है कि लैक्टिफेरस सेल्स जो होते हैं, सॉरी वेसल्स जो होते हैं वो किसमें पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसको समझने के लिए पहले थोड़ा बेसिक से जाते हैं। यहाँ पे आता है लैक्टिफेरस टिश्यू एक, ठीक है। लैक्टिफेरस टिश्यू हमारा क्या है, एक type of special secretory tissue है जो मतलब सिक्रीशन वगैरह करता है, ठीक है। तो ये क्या है, हम यहाँ पे लिख देते हैं स्पेशल सेक्रेटरी टिश्यू। अब इसकी थोड़ी हम क्या कहते हैं एनाटॉमी वगैरह देख लेते हैं कि सेल्स जो होते हैं उसके कैसे होते हैं, ठीक है। सेल्स जो होते हैं वो इलोंगेटेड थिन वॉल्ड होते हैं, ओके, मल्टी न्यूक्लिएट होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएट हो गए, ठीक है। और इसके सेल्स के अंदर जो होता है मतलब, ठीक है, वो कंटेन करते हैं क्या, कलरलेस। अब देखो लैक्टिफेरस टिश्यू है तो यहाँ से आप थोड़ा हिंट ले रहे होंगे, इसके सेल्स के अंदर क्या होता है, colourless milky yellow liquid type का होता है, कभी कभी कलरलेस होता है, कभी कैसा होता है मिल्की, ठीक है, और येलो कलर जूस जिसको हम लैक्टस लेटेक्स कहते हैं, ठीक है, येलो कलर्ड जूस, यही है हमारा क्या लेटेक्स। और ये किसमें प्रेजेंट होता है, लैक्टिफेरस टिश्यूज में, ठीक है। तो ये तो हमारे लैक्टिफेरस टिश्यूज तक पहुंच गए। अब जो लैक्टिफेरस टिश्यूज होते हैं ना, ये दो तरीके के हो जाते हैं, कौन कौन से। सबसे पहला आता है हमारा इसमें लैक्टिफेरस सेल्स, ठीक है, और एक में आता है हमारा क्या, लैक्टिफेरस वेसल्स। ये लैक्टिफेरस सेल्स जो होते हैं ये कुछ भी नहीं है हमारे क्या है, बस हाईली ब्रांच्ड सेल्स हैं, ठीक है। अब यही जब हाईली ब्रांच्ड सेल्स जो होते हैं इनका नेटवर्क बन जाता है, तो ये क्या बन जाते हैं हमारे लैक्टिफेरस वेसल्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक तरह से लिख सकते हैं ये क्या है, नेटवर्क है किसका, ऑफ लैक्टिफेरस सेल्स, ठीक है। अब इसके एग्जांपल देख लेते हैं कि ये किस किस में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो हमें देखना है कि मतलब हमें बताना था कि लैक्टिफेरस वेसल्स हमारे किस में होते हैं, तो एग्जांपल अगर हम लिखेंगे तो उससे पता लग जाएगा। तो यहाँ पे हमने एग्जांपल्स लिख दिए हैं। लैक्टिफेरस सेल्स जो होते हैं वो कैलोट्रॉपिस में प्रेजेंट होते हैं, फिकस में, ठीक है, और नीरियम में। और हमसे पूछा था लैक्टिफेरस सेल्स के बारे में, किस में प्रेजेंट होता है, पेपावर में और आर्जीमोन में, ठीक है। और हमारा जो पेपावर होता है उसी को हम क्या कहते हैं, पॉपी प्लांट। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option C, poppy. Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।